दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बिहार ug admission 2021 इंटर जो पास कर चुका है छात्रा या छात्रों, ठीक ना, वहाँ पे जो है अब एडमिशन कब तक होगा इसके बारे में जानते हैं। जो कि आप लोग बीए कीजिएगा या B.Sc कीजिएगा या B.Com कीजिएगा, जो भी कीजिएगा, तो आपको ऑनलाइन अप्लाई डेट जो है कब से होगा इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। तो इसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं दिया गया कि स्नातक में दाखिल को करना होगा इंतजार, ठीक ना। स्नातक में अगर आप दाखिले लेना चाहते हैं तो आपको करना होगा इंतजार। तो कितना इंतजार करना होगा यहाँ पे डिटेल के साथ दिया गया। तो जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने देश में सबसे पहले इंटर का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है, ठीक ना। यहाँ पे जो देश में जो सबसे पहले बिहार बोर्ड ही ने रिजल्ट को घोषित किया, ठीक। अभी देश के जो है बहुत सारे बोर्ड ने परीक्षा तक नहीं ली है, ठीक। ऐसे स्थिति में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इंटर का पहले रिजल्ट घोषित करने के बाद भी छात्रों को स्नातक में नामांकन के लिए जो है अभी लंबा इंतजार करना होगा। अभी जो है आप लोगों को लंबा इंतजार करना होगा क्योंकि पहला ही रिजल्ट जो है बिहार का ही आया है, अभी बहुत सारा रिजल्ट बाकी है। यहाँ पे डिटेल के साथ देखिए, सीबीएसई व आईसीएसई की और परीक्षा का शेड्यूल निकाला गया है, अभी तक परीक्षा भी नहीं ली गई है, ठीक ना। परीक्षा मई में होनी है, कम से कम एक महीना से अधिक रिजल्ट जारी होने में लगेगा, इसके बाद नामांकन संभव है, ठीक ना। ऐसी स्थिति में कम से कम दो महीने का समय लगेगा, ठीक ना। वही इधर बिहार बोर्ड के छात्रों को जो है स्नातक में नामांकन लेने का पूरा मौका मिल गया, ठीक। खासकर वैसे छात्र जो दिल्ली यूनिवर्सिटी और बीएचयू का सहित देश के दूसरे संस्थानों में नामांकन लेने से चूक जाते थे, अब इन्हें मौका मिल जाएगा। बिहार के छात्र अपने मनचाहे कॉलेज में नामांकन करा सकते हैं, ठीक ना। तो अब जो है बिहार जो है अपने मनचाहे कॉलेज में जो है यहाँ पे नामांकन करा सकते हैं। यहाँ पे जो छूट जाता था छात्र, यहाँ पे अब छूटने वाला नहीं है। तो आपको जो है कम से कम जो है एक महीना से अधिक जो है लगेगा, मतलब कि एक या दो महीना लगेगा कम से कम अप्लाई होने में, अभी बहुत ज़्यादा टाइम लेगा, ठीक ना। यहाँ पे देख सकते हैं बिहार बोर्ड के अलावा किसी ने नहीं ली है परीक्षा अभी तक, पहले रिजल्ट आने को नहीं का भी नहीं मिला फायदा, ठीक ना। यहाँ पे दिया गया है। तो यही न्यूज़ निकल के आ रही है लेटेस्ट अपडेट कि अभी जो है आपका स्नातक में जो है नामांकन नहीं होगा, एक से दो महीने का वक्त लगेगा, ठीक। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे दूसरों को भी जानकारी मिले। अगर अभी भी कोई डाउट होता तो आप मुझे कमेंट करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल वाले बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।